हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम कक्षा 10वीं और 12वीं की पूरक परीक्षा की संपूर्ण जानकारी देखेंगे। आपकी पूरक परीक्षा कब है, पूरक परीक्षा के फॉर्म कब से भरने शुरू होंगे, क्या समय रहेगा एग्जाम का, यह सारी जानकारी आज के वीडियो में देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल की तरफ से यह आदेश है, जानकारी है, जिसमें बताया गया है वर्ष 2024 की हायर सेकेंडरी हाई स्कूल पूरक परीक्षा के आयोजन के संबंध में। तो पूरक परीक्षा के बारे में सारी जानकारी आज हम देखेंगे। वर्ष 2024 की हायर सेकेंडरी मतलब 12वीं एवं हाई स्कूल मतलब 10वीं पूरक परीक्षा के आवेदन पत्र दिनांक 1 मई 2024 से, ठीक है, पूरक परीक्षा के आवेदन 1 मई 2024 से शुरू हो जाएंगे। हायर सेकेंडरी परीक्षा प्रारंभ होने के पूर्व मतलब 12वीं की एग्ज़ाम जो शुरू होगी उसके एक दिन पहले तक भरे जाएंगे एवं हाई स्कूल परीक्षा हेतु विषयवार परीक्षा प्रारंभ दिनांक के एक दिन पूर्व तक भरे जा सकेंगे। तो ये फॉर्म आपके एग्ज़ाम शुरू होने के एक दिन पहले तक भरे जा सकेंगे और फॉर्म भरना 1 मई 2024 से शुरू हो जाना है। तो आपको पता होना चाहिए, यदि किसी को भी पूरक परीक्षा आई है तो आप उसको ये जानकारी दे दें कि 1 मई से पूरक परीक्षा के फॉर्म भरने हैं। इसके बाद बताया गया है मंडल द्वारा इस वर्ष हाई स्कूल परीक्षा में बेस्ट ऑफ 5 योजना के अंतर्गत परीक्षा परिणाम की घोषणा घोषित किया गया है। बेस्ट ऑफ 5 पद्धति के तहत यदि छात्र एक विषय में अनुत्तीर्ण होता है और उसका परीक्षा परिणाम उत्तीर्ण घोषित किया गया है, ऐसी स्थिति में यदि छात्र अनुत्तीर्ण विषय की पूरक परीक्षा देना चाहे तो उसी सत्र की पूरक परीक्षा में सम्मिलित हो सकेगा। तो इसका मतलब यह है कि बेस्ट ऑफ 5 योजना थी कक्षा 10वीं में और बेस्ट ऑफ 5 में केवल पाँच जिन विषयों जिन पांच विषयों में आपको अधिक अंक प्राप्त हुए उसके आधार पर ही आपका परिणाम घोषित हुआ है। जो एक विषय जिसमें कम नंबर है या, या यदि उसमें आप अनुत्तीर्ण भी हो गए हो तो भी आपको उत्तीर्ण बताया गया है, तो उस एक अनुत्तीर्ण विषय की आप पूरक परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हो यदि आप चाहो तो। इसके बाद बताया गया है कि ऐसे छात्र 1 मई 2024 से 20 मई 2024 तक परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु आवेदन भर सकेंगे। तो ये बेस्ट ऑफ 5 में जिनको एक विषय में कम नंबर है, मतलब उसमें वह यदि फेल हो गए, पूरक के पात्र थे यदि वो, तो वो अपनी इच्छा से यदि वो देना चाहे उस विषय की परीक्षा फिर से तो दे सकते हैं और उसका आवेदन वो 1 मई से 20 मई तक कर सकते हैं।
पुनर्गणना के फलस्वरूप परीक्षा परिणाम परिवर्तन होने पर इस योजना का लाभ प्राप्त करने वाले छात्र परीक्षा प्रारंभ होने के एक दिवस पूर्व अर्थात दिनांक 7 जून 2024 तक परीक्षा आवेदन भर सकेंगे। तो यहाँ पे इसका मतलब है कि यदि किसी ने पुनर्गणना करवाई हो और बेस्ट ऑफ फाइव के अनुसार किसी एक विषय में कम नंबर होने पर भी वह पास हो गया है पुनर्गणना के आधार पर, तो वह भी उस एक जिसमें कम नंबर है या जिसमें वह अनुत्तीर्ण है उसकी फिर से एग्ज़ाम दे सकता है और उसकी जो है आवेदन करने की दिनांक है परीक्षा के एक दिन पूर्व मतलब सात जून तक आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है पूरक परीक्षा के आवेदन पत्र केवल ऑनलाइन भरने हेतु निम्न प्रक्रिया निर्धारित की गई। तो पूरक परीक्षा के फॉर्म कैसे भरने हैं और उसके बाद हम देखेंगे पूरक परीक्षा का आपका टाइम टेबल। तो यहाँ पे बताया गया है पूरक पात्र छात्र स्वयं एमपी ऑनलाइन के कियोस्क पर अपनी मुख्य परीक्षा के परीक्षा फल के आधार पर पूरक के विषय, अनुक्रमांक मतलब रोल नंबर की जानकारी देकर शुल्क का नगद भुगतान कर परीक्षा आवेदन भर सकेंगे। जो छात्र स्वयं कियोस्क में जाकर पूरक परीक्षा हेतु आवेदन नहीं करना चाहते वह अपनी शिक्षण संस्था में नियमित छात्र जिसमें वह अध्ययनरत थे तथा स्वाध्यायी छात्र मुख्य परीक्षा हेतु उनके आवेदन पत्र अग्रेषण करने वाली संस्था में पूरक परीक्षा के आवेदन हेतु प्राचार्य को अपने नाम, अनुक्रमांक मतलब रोल नंबर तथा पूरक के विषय की जानकारी भरने के साथ परीक्षा शुल्क जमा करा सकते हैं। और संस्था प्रमुख इस प्रकार के आवेदन करने वाले छात्रों की शुल्क जमा करेंगे, उनको रसीद देंगे और उनका ऑनलाइन फॉर्म जमा करेंगे। तो पूरक परीक्षा के फॉर्म एमपी ऑनलाइन में कियोस्क के माध्यम से भरना है। आपको अपना जो इस बार अभी जो एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ गया है उसका परीक्षा फल लेके जाना है, पूरक का विषय उसमें से ही पता चल जाएगा और अपने रोल नंबर भी आपको उसी में होंगे तो लेके जाना और आपको आवेदन पत्र भर देना है कियोस्क पे जाकर। यदि कोई छात्र नहीं जा सकता है तो वह उस संस्था में भी आवेदन कर सकता है जहां उसने एग्ज़ाम दी थी। इसके बाद आगे हम देखते हैं, यहाँ पे बताया गया है हायर सेकेंडरी हायर सेकेंडरी परीक्षा में केवल एक विषय तथा हाई स्कूल परीक्षा में दो विषयों में अनुत्तीर्ण छात्रों को ही पूरक की पात्रता प्रदान की गई है। तो हायर सेकेंडरी में केवल एक विषय में ही पूरक की पात्रता होती है, एक ही विषय में वो पूरक दे सकते हैं। और हाई स्कूल मतलब दसवीं में दो विषयों में पूरक की पात्रता होती है। हायर सेकेंडरी के समस्त विषयों की पूरक परीक्षा सोमवार दिनांक आठ जून को है। ठीक है, तो बारहवीं की पूरक परीक्षा समझ लो, बारहवीं की पूरक एग्ज़ाम आठ जून को है। ठीक है, आठ जून 2024 को एग्ज़ाम होगी और इसका समय आठ से ग्यारह बजे है। ठीक है, सुबह आठ से ग्यारह का समय होगा। इसके बाद है जो 10वीं की एग्ज़ाम होगी, ठीक है, 10वीं की पूरक परीक्षा दिनांक 10 जून से 20 जून 2024 को। तो 10वीं की पूरक परीक्षा का समय जो है 10 से 20 के बीच में, क्योंकि 10वीं में किसी भी विषय में पूरक आ सकती है तो उसके पेपर यहाँ अलग-अलग होंगे। तो 10 से 20 के बीच में ये एग्ज़ाम होगी और समय होगा 8 से 11 बजे तक। आपका सेंटर क्या होगा ये आपको आपके प्रवेश पत्र में देखकर पता करना होगा, ये आपको ध्यान रखना है। आपका सेंटर वही नहीं होगा जहां आपने अभी एग्ज़ाम दी, हो सकता वो अलग हो या आपके विकासखंड स्तर पर आपका सेंटर हो सकता है। इसके बाद बताया गया है higher secondary high school certificate परीक्षा में ऐसे विषयों में जिनमें प्रायोगिक परीक्षा का प्रावधान है, सैद्धांतिक अथवा प्रायोगिक भाग जिसमें छात्र अनुत्तीर्ण रहें उस भाग में ही परीक्षा में सम्मिलित होना होगा। तो जिस जिस विषय में प्रैक्टिकल एग्ज़ाम हुई है उसमें प्रैक्टिकल में भी यदि अनुत्तीर्ण हो तो आपको प्रैक्टिकल की एग्ज़ाम देनी होगी, यदि आप मेन विषय में उत्तीर्ण हो तो आपको उसकी एग्ज़ाम देनी होगी। इसके बाद हम देख लेते हैं पूरक पात्र छात्रों को आवेदन पत्र भरने हेतु शुल्क का विवरण। तो यहाँ पे है प्रति विषय परीक्षा शुल्क हायर सेकेंडरी हाई स्कूल मतलब 10वीं और 12वीं दोनों के लिए, चाहे वो नियमित हो या स्वाध्यायी, आपको पाँच सौ रुपये का शुल्क लगेगा एक विषय का, ठीक है। यदि जैसे 10वीं में यदि दो विषय में पूरक है तो आपको हज़ार रुपये लगेंगे। और इसके साथ ही ऑनलाइन संचालक को देय शुल्क, मतलब आप जहाँ से फॉर्म भरोगे वो भी शुल्क लेंगे तो उनका शुल्क पच्चीस रुपये यहाँ पे बता रखा है। वर्ष 2024 की पूरक परीक्षा में किसी छात्र को बिना ऑनलाइन आवेदन भरे परीक्षा में सम्मिलित नहीं किया जाएगा, तो बिना ऑनलाइन आवेदन भरे आप एग्जाम में सम्मिलित नहीं हो सकते हैं। इसके बाद यहाँ यह भी बताया गया है कि पूरक परीक्षा में सम्मिलित होने वाले सभी परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र दिनांक 1 जून 2024 से ऑनलाइन के माध्यम से प्राप्त किए जा सकेंगे। तो प्रवेश पत्र भी आपको ऑनलाइन ही निकलवाना है और प्रवेश पत्र 1 जून से आपको मिलने लग जाएंगे। तो इस प्रकार से हमने पूरक परीक्षा 10वीं और 12वीं की संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर ली है। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा 9वीं और 10वीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।